संस्क्रती फाउंडेशन के द्वारा आयोजित आज के इस प्रभुद्धनागरिक संभिलन में उपस्थित मंच पर आज की चीफ गेस्ट भारत की रक्षा मंत्री निर्मला सितारा मंजी गेस्ट आप आनर बीवी आर मोहन रेडी जी रिसेप्शन कमिटी के चेर्मेन जस्टी सेल नर्सिवा रेडी जी वाइस चेर्मेन डक्टर वर्प्रशाद रेडी जी संस्क्रती फांडेशन के अध्यक्ष पी राजू जी और देश और समाज के विकास की प्रकरिया में लगे उए सभी कि इस साल में उपस्तित प्रपुद्ध बेनों तथा भाईयों हमारे यहां पर जो प्राचीन गरंध है अथरवेद उसमें एक मंत्र आता है जिसमें कहा गया है कि जनम विब्रती बभुदा विवाचसम नाना धर्माणम प्रत्वी यथो कसम इस प्रत्वी के उपर बहुत प्रकार की वाशाएं बोलने वाले हैं लेकिन प्रत्वी एक है हाव भी एक है तो अभी आपने इस हाल में तेलगो में सुना अंग्रेजी में सुना मैं मेरी बात हिंदी में कहूंगा आज का जो विशा है उसके सम्मन्द में मेरे पूरो वक्ताओं ने फिलसोफिकल कॉंसेप्ट के रूप में हमारे समाज में जो एंशियंट परमपरा है उनके रूप में विभिन्न प्रकार की ट्रेडिशन्स जो डे-टू-डे लाइफ में विभार में है उसके संदर्व में और इस सारी प्रक्रिया के अंदर आज का जो विशा है उसके संबंद में बहुत बाते कही है मैं भी कुछ विचार इसके संदर्व में आपके सामने रखने का प्रेंट करता हूँ आज का सब्जेक्ट है री-इमर्जेंस आफ इंडिया देट इस भारत रोल आफ फिफ्थी स्टेट इसके दो भागे हैं एक हमने कहा है कि री-इमर्जेंस पुनरोदय इसका आर्थ ये भी एक होता है कि पहले हम महान थे आज नहीं है इसलिए री-इमर्जेंस करना है दूसरी कांस्टिटूशन में कहा है इंडिया देट इस भारत ऐसे प्रापर ना उनके दो नाम नहीं होते हैं दुनिया में कभी ये विशेष्टा अपनी देश में है और भारत ये बहुत प्राचीन नाम है तो री-इमर्जेंस भारत का करना है और सेकंड पार्टे की इस री-इमर्जेंस में जो रोल है संस्कृती का उसके संब्दद है विचार करने की आवशकता है इसका महत्व रेड़ी जी ने कहा कि ये फिफ्ट की वज़ाए फिस्ट स्टेट के ना चाहिए तो मुझे एक प्रसंग याद आया कि कोपर निकस जिसने संसेंट्रिक युनिवर्स का मोरल वेस्ट के अंदर दिया भारत में भी आरिवटन ने उसके पहले बताया था लेकिन हमको उसका पता नहीं रेता है लेकिन कोपर निकस ये पॉलून में तोरून का था वहीं उसकी समाधी है उसकी समाधी पर एक वाट के लिखा है Here is the man who make the sun stand still and the earth move around जब कमीजिजम के विरोध में और लेकिवालेसा का मुमेंट चला पॉलेंड में तो उसमें कोपर निकस की समाधी पे लेके इस वाट को एक ट्विश्ट दिया और उसमें कहा We are also making this society stand still and party move around मैं उसी को थोड़ा ट्विश्ट करके ये जो फिफ्टी स्टेट है संस्करती stand still and the whole life of भारत is move around इसकी आजावशक्ता है जब रीमर्जेंस की बात आती है तो ये human nature है कि हर एक अपना परभाव अपना influence बनाना चाहता है उसमें कुछ गलत नहीं है चाए person हो, चाए society हो, चाए nation हो ये दुनिया में पहले से होता रहा है भारत के लोग भी विश्व में परभाव के लिए गए योरोप और अरप के लोग भी विश्व में परभाव के लिए गए लेकिन दोनों के अनुभव विश्व को भिन्ने है योरोप और इसलाम जब अपने influence के लिए विश्व में गए तो जो भी civilization थी, जो भी culture थी, जो भी traditions थी वो सबको समाप्त किया है colonies बनाई, शोशन किया यही कहानी है और इसमें आज भी कोई विशेश अंतर नहीं आया है जब bipolar दुनिया थी Soviet संग और अमेरिका यह दो और पोल थे और जब 90's में Soviet संग ध्वस्त हुआ तब एक चर्चा चली कि अब single polar दुनिया हो गई है अमेरिका सुपरीम हो गया उस समय फ्रांसी सी फुकुयामा की एक बुक आई End of the History and the Last Man उसमें उसमें कहा कि अब यह निर्ववाद रूप से हो गया है कि अमेरिका यह वर्ल्ड आर्डर देगा लेकिन यह देने के लिए क्या करना है तो जो मैंने कहा कि पहले यह रोप और इसलाम जब गए तो अपने इन्फिनेंस के लिए सब को समाप्त किया तो आज भी मनोवरत्ती वही है नाइंटी टू में और जो अमेरिकान गोवर्मेंट का एक दस्तावे जारी हुआ उसमें कहा कि विक्सित तकनिकों और दुनिया के प्राकर्तिक और उर्जा स्त्रोतों पर अधिकार और नियंत्रन पर यह अमेरिका की अंतर राष्टी इस्तिती निर्भर करती है इसी प्रक्रिया में अमेरिका को ये भी दे करना है कि दुनिया में कोई दूसरा देश उसकी बरावरी पर ना आए इसे तू कजाकिस्तान से सौधी अरब तक तेल और प्राकर्तिक गेस के स्त्रोतों पर नियंत्रन आवश्यक है मेरा कहने का ताथ पर यह है कि री इमर्जेंस अफ नेशन हर एक का कल्पना है लेकिन इमर्जेंस होने के बाद तो दुनिया को अनुभव है दूसरी और भारत भी एक समय के अंदर विश्व के अंदर उसकी भूमी का थी लेकिन भारत का विश्व को अनुभव क्या है तो जो दो बाते कहता हूँ स्वाभी विवेकनन जब 1893 में शिकागो में धर्म महासभा में गए वे तो फर्स्ट स्पीच के अंदर उन्होंने कहा कि इस विश्व में मानव जाती के ऊपर समय समय पर अनेक प्रकार के और जब अत्याचार हुए वो चाहे तलवार के बल पर हो या थौट्स के बल पर हो तो लोगों को अपने देशों से ख़़ेड़ा गया भारत बोले मैं उस देश चाहिया हूँ जिसने दुनिया के किसी भी देश के पीडित मनुश्य को अपने आपर जगा दी अपने आपर आश्रे दिया और दो एक्जामपल उन्होंने दिये कि जब पेलेस्टाइन के अंदर और यहुदियों को निकाला गया उनके मंदिर तुड़े गए तब उनको शरण भारत में दिये और इसलाम के इनिरेजन के बाद जब इरान में अगनी पूजक पार्सियों को निकाला गया उनको शरण भारत में दिये और यह स्वामी विवे का नद में कहा ऐसा नहीं है एक और एक्जाम्पल दियान में आता है कि हम 1947 के अंदर आजाद हुए हमसे एक वर्ष बाद आज का इस्रेईल अस्तित्मों आया 1948 में जब 1948 में आया तो इस्रेईल डेजर्ट था जलल था कुछ नहीं था तब लगबगा 18 सेंचुरी से विश्व के देशों में जो यहुदी फैले हुए है इस्रेईल की गौर्वेंट ने उनको कॉल दिया कि अपना देश हमको मिल गया है आप आईए और इस देश के बनाने में सहयोग दीजिए आपको आश्चर लगेगा विश्व के 184 देशों से 1.5 मिलियन यहुदी अपना सब को छोड़ करके इस्रेईल आया भारत से भी गये जियू और उस समय इस्रेईली कॉंसलेट में एक बुक निकाली इंडियन जियू उस बुक की प्रिफेस के अंदर वो लिखता है कि लास्ट 18 सेंचुरीज के अंदर यहुदी विश्व के 104 देशों में रहे लेकिन हर देश के में उनके डिस्क्रिमिनेट किया गया उन्हें सेकंड ग्रेट सिटिजन किया गया उनका मरडर किया गया उनका जेनोसाइड हुआ लेकिन उन लिखता है ओनली वन एक्सेप्शन के वल एक अपवाद है वो भारत जहां इस दीरगताल के अंदर कभी भी उनके साथ वे नहीं हुआ तो री इमर्जेंस मस्ट है, सुपर पावर बनना मस्ट है पर किस प्रकार की सुपर पावर और इस नाते से ये जो भारत का पीहेवियर है और रेस्ट का पीहेवियर है इसके बीच के अंतर को अगर हम नहीं समझेंगे तो जिस प्रकार की हमारी कल्पना है वह पूरी नहीं होगी जब देश आजाद हुआ तो आजादी के बाद देश कैसा होगा बहुत लोगों ने सपने देखे मार्तमा गांदी ने देखा भारत ऐसा होगा उसकी एक बुक छपी है गांदी जी के सपनों का भारत नेता जी सुभाज बोश्ट ने सपने देखे उसकी एक बुक निकली है नेता जी के सपनों का भारत बहुत से लोग थे जिनोंने सपने देखे लेकिन कहे नहीं ऐसे लोगों में बहुत से क्रांतिकारी थे एक प्रसिद नाम राम प्रसाद बिस्मिल का आता है बिस्मिल की एक गजल बहुत प्रसिद नहीं हिलत्वान में चलती है सरफरोशी की तबन्ना अब हमारे दिल में है दीखना है जूर कितना वाजुए कातिल में है उसमें एक share आता है जिसमें बिशमी केते हैं कि वक्त आने बे बता देंगे तुझे ए आसमा हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है तो दिल में तो था उनके कहा नहीं इन सबके निमाद में क्या था एक देश होगा जह गडी भी नहीं होगी, जह विशमता नहीं होगी, जह आशिक्षा नहीं होगी, जह सम्रद्धी होगी, चरित्र का नहीतिक्ता का इस्तर मुचा होगा, इन सब सपनों को लेकर देश आजाद हुआ, देश में एक समिरान बना, समिरान में एक व्यवस्था, जो वेस्टर में व्यवस्था थी, तो कि लंबे समय यहां पर वो गिल्ट हुई थी, तो तीन पिलर उसके, जो हम लोग कहते हैं, वो बने, कारेपाली का हुई, एग्जेक्टिव, लेजिस्लिचर, जुडिशरी, एक चोथा स्टेट, जो रचनाए बनी, लेकिन अनुभव क्या आता है, आजादी के बाद भी, जो ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम ब्रेटिश ने, रूलर्स, मास्टर्स, एंड सर्वेंट, इस माइंड सेट का बनाया था, उस माइंड सेट में कोई चेंज नहीं आया, आजादी के बाद, पुलिस को देखकर साधाण आदमी को मैं प्रोटेक्ट हूँ, ऐसा अनुभव मी होता है, उसको फीर भै लगता है, जो तंत्र है, वो कुछ सुपर मेंटेलिटी में है, और सामवान आदमी एक अन्य वस्ता के अंदर है, लेजिस लेचर के अंदर, जो कानुन बने, समिधान निर्माताओं की कल्पना कुछ भिन थी, लेकिन ध्यान में आता है कि कानुनों का इंप्लिमेंटेशन उसके प्रश्ण है, जुडिश्री, तो आज लोग कहते ही है कि सिविल केस चलता है और आदमी मर जाता है, लेकिन डिसिजन नहीं आता है, कभी-कभी चर्चा चलती है कि न्याय केवल जो पावरफुल है, उन्हीं के लिए है, जो बोल नहीं सकता, जो एप्रोच नहीं कर सकता, और प्रेस नेशनल मुवमेंट के समय जरूर बहुत बटा रोल था, एक आइडियोलोजिकल रिवोलूशन के रूप में, नेशनलिटी को जगाने में, लेकिन आज वो भी सस्पेंस, थ्रिल, टियार पी, राइट रॉंग नहीं, इसी पर है, और इसलिए कुल्मिवाकर लगता है कि, सम्यधान बनाने वालों का हेत्व बहुत अच्छा था, जिनों ने आजादी के लिए अपने जीवन को और लगा दिया, उन सब के मन में सपने थे, पर सित्तर साल पीतने के बाद भी हमको लगता है कि, कुछ न कुछ गड़बड है, तो कहीं न कहीं मूल गड़बड है, तो एक मिरजा कारण ऐसा है, कि प्रॉब्लम खड़ी होती है, उसको सौल करने के लिए हम कुछ न कुछ उसका समाधान खोचते हैं, जिससे करप्शन बहुत हुआ, तो भारत सरकार में सोचा कि एक सिस्टम होना चाहिए, जिससे करप्शन को कंट्रोल किया जाए, तो एक ला से एक संस्था को क्रियेट किया गया, CBC, Central Vigilance Commissioner, जिससे मजज़ार बात ऐसी हुई, कि करप्शन को कंट्रोल करने के लिए जिसको नियुक्त किया था, सुपरिम कोट ने उसी को करप्ट करके निकाल दिया, तो लगता है कि कहीं न कहीं कुछ fundamental गड़बड है, तो problem कहीं पर है, और solution हम कहीं पर खोज रहे हैं, तो उर्दू में मिर्जा गालिब स्वयम एक शेर में वो कहते हैं, कि उम्र भर गालिब भूल यही करता रहा, कि दूल चेहरे पे थी, और आईना साफ करता रहा, कि एक प्रोबलम जो में खड़ी हुई, और उसका एक बड़ा मूल कारण रहा, कि सेकुलराजम की अधूरी समझने, क्योंकि एक प्रोबलम जो में खड़ी हुई, कभी-कभी अपने आपर डियस कोठारी जिनके नाम से, और एजुकेशन में रिफार्म का एक कमिशन बना था, कोठारी कमिशन, तो वो एसी इंटिलेक्शल सभा में हमेशा कहा करते थे, कि भारत की इंटिलेक्शल की सबसे बड़ी प्रोबलम है, कि भारत की इंटिलेक्शल का ग्रेविटेशनल सेंटर भारत से बाहर है, तो यूरो सेंट्री ग्रेविटेशनल सेंटर होने के कारण, secularism जो वहाँ था उसको वेसे ही हमने adapt कर लिया वह religion के conflict में secularism आया तो religion के साथ संगर्श है इस चक्कर में हमने आजा दी के बाद धर्म, संस्कृति, नईतिक्ता, morals सब को system से बाहर कर दिया तो देश में कहते हैं कि systems हैं लेकिन उसके अंदर जो रस, जो अमरत प्रवाइत होता है, value system का वो गायब है और इस कारण से हमको इस संदर्व में विचार करना पड़ेगा गंधिवादी विचार धर्मपाल जी केते थे कि सारे देश में चर्चा चलती है कि भारत को महान बनाना है तो धर्मपाल जी केते थे भारत को महान आप बात में बनेगेगा पहले भारत को समझ लिए भारत क्या है ने तो आप जो समझते हैं वैसा भारत बना देंगे और इसलिए जब ये संस्कृति का विशे आता है तो एक बात का इसमर्ण करना चाहिए कि दुनिया का इतियास अर्नाल टाइनेपी ने जो विवेचन किया है उसने कहा कि दुनिया का इतियास kingdom, kings, dynasties या states का नहीं है ये civilizations का है और civilizations create by culture and culture create by philosophy and world view तो एक world view और philosophy west की है और एक world view और philosophy भारत की है उसके आधार पर भारत की संस्कृति बनी उसके आधार पर west की संस्कृत बनी उसी का विश्व का अनुभव आया और इसलिए आप तेखेंगे कि वेस्ट की जो और world view रहा उसका एक जो बेसिक कॉंसेप्ट रहा जो सेमेटिक मजबों के अंदर कि कंटिनियूस फाइट बिट्विन टू इश्वर और शैतान गौड और सेटन कंटिनियूस फाइट है कहीं मिलते नहीं है ये फाइट का कॉंसेप्ट जब परकोलेट हुआ साइंस के फिल्ड में तो मेटर और माइंड का कॉंफलिक्ट जब वो मार्क्स ने उसको शोशल उसमें लाया तो हैवज और हैवज नाट का कॉंफलिक्ट जब डारविन ने उसको जीव शास्तर में लाया तो सबल और निर्बल स्ट्रॉंग और वीक इनके बीच का कॉंफलिक्ट जो जेनेसी से ओल्ड टेस्टामेंट का वो केता है कि पास दिन में इश्वर ने सारी दुनिया बनाई मिनरल्स, वाटर, फॉरेस्ट, गर्ण, नक्षत्र छटे दिन उन्होंने इस्तरी और पुरुष को बनाया और फिर कहा ये जो सुंदर दुनिया मेंने बनाई है वो तेरे भोग के लिए है यह वर्ड व्यू था आदमी के पास लेकिन पावर नहीं थी लास्ट टू-300 इयर्स में साइंस और टेक्नलाजी की सोफिस्टिकेट पावर और ये वर्ल्ड व्यू इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो मॉडल आज बना है उसके कारण से आज प्रश्ण खड़े हुए है तीसरी ही जो बात उसमें से निकली जो आज के सारे टेर्रिजम की जड़के अंदर है कि एक कॉंसेप्ट आया कि मेरा पाथ, मेरा गॉड वही राइट बाकि सब राउंग और अगर सब राउंग है तो उनको समाप्त करना चाहिए इसलिए चाहे करश्चनिटी आये चाहे इसलाम आये बिफोर सारी कल्चर ट्रेडिशन उनोंने समाप्त की अभी अभी रिसेंटली आजकल बहुत पापुलर है नौवलिस्ट डान ब्राउन बहुत सारे उपन्या से उसके है उसके जो दो उपन्या से एंजल सेंड डॉमेंस और दूसरा दिदाविंची कोड उसमें उसने ये प्रतिपादित किया है ग्रीक युनान के समय जो साइंस, आर्ट्स, लिट्रेचर जो एक सिविलाइजड दुनिया एं खड़ी थी सब उससमाप्त कर दिया तो उस वर्ल्ड अभी मेंसे यह सारी प्राबलम है और इस कारण से जब नेशन पावर्फुल बनते हैं तो कालोनीज बनती हैं शोशन होता है अधिकार का प्रैत्म होता है और इस नाते से आज विचार करने के आवशकता है कि इसका आल्ट्रनेट अगर कुछ हो सकता है तो भारत के वर्ल्ड व्यू को समझना पड़ेगा और भारत के वर्ल्ड व्यू की तीन चार मुख़्ी जो बाते हैं पहली चीज हमारियां पर एक मानी गई कि एक ही तत्व है एक शब्द बहुत आजकल परचलन में चलता है यूणिटी इन डायवर्सिटी ये भारत की विशेस्था है मैं समझता हूँ कि ये शब्द पुरहोगी थोड़ा गड़ड़ा है क्योंकि जब यूणिटी इन डायवर्सिटी हम कहते है तो डायवर्सिटी को पहले मान लेते हैं और फिर उसके बीच में यूनिटी खोजने की कोशिश करते हैं कि यह यह के हमारी अपर ऐसा नहीं कहा है हमारी आपर कहा One Manifest in Diversity इसलिए यूनिटी है एक ही multi उसमें और Manifest हुआ है इसलिए एक ही तत्व यूमन विंग में, एनिमल में, प्लांट्स में और जिसको हम matter कहते हैं, जड़ कहते हैं उस सब में वह एक ही Manifest हुआ है यह एक पहला तत्व हमारे आपर महना गया और यह अगर है तो एक simple था जो मंत्र है इशावासिका उसमें simple कहते हैं हो इशावासियम इदम सर्वम यदकिन जगत त्यान जगत Conscious और Unconscious Matter और Mind यह सब एक ही तत्व से इश्वर और अगर यह एक है तो दूसरी बात उन्होंने कहा कि रिसोर्से सीमित रहेंगे इसलिए उन्होंने कहा कि भोग करो लेकिन त्याग पूर्वग तेन तेन बुंजी था जो आज मैंने कहा हैं Desire, Desire and पूरा और ग्लोग के सारे रिसोर्से को मनुष्य अपने पास जो खीचने की कोशिश कर रहा है और तीसरी चीज़ उन्होंने कहा कि ग्रीट मत करो, लालच मत करो माग रदह कस्य स्वीद्धनम अगर लालच आप नहीं करेंगे तो कॉलोन नहीं बनाएंगे आप कमजोर का शोशन भी करेंगे तो जो हम एक मॉडल सोसते हैं कि एक ऐसा विश्व बनना चाहिए एक ऐसा देश बनना चाहिए जहां सजवा हो पारिवारिकता हो मुझे लगता है कि फंड़मेंटल इस बेश को और विचार करने के आवशक्ता है और इसलिए कहा गया है कि जब एक ही अनेक हुआ है तो परस पर सहयोग परस पर सामन्जस परस पर सम्वेदना ये पैसिस हो सकते हैं और इनके अधार के उपर और आज विचार करने के आवशक्ता है मुझे लगता है कि इस परिप्रेश के अंदर आज देश के सभी क्षेत्रों में विचार करने की आवशक्ता है जब देश आजाद हुआ तो भारत की संस्कृति की ये धेवाक्यन एक आइडियल के रूप में समिधान निर्माताउने हमारे सामने रखे लेकिन उपापो केवल स्लोगन्स रे गए हैं केवल वाल के उपर लिखे हैं उनका व्यवार से कोई संबन नहीं है उन्ट वाक्यों को अगर आप इस्मर्ण करेंगे आजादी के बाद भारत सरकार का जो मोटो था वो था सत्यमेव जयते लोग सभा के उपर लिखा हुआ है धर्म चक्र परिवर्त नाया सुप्रिम कोड के चीफ ट्रस्टिस के आसन के उपर लिखा हुआ है यतो धर्मस ततो जया आकाश्वानी का जो गोशवा के बहुजन हीता है दूर दर्शन का सत्यम शिवं सुन्दरम जो हमारी इंफेंट्री है थल सेना उसका सेवा असमाकम धर्मा जो हमारी वायू सेना है एर फोर्स उसका नभः सद्रशम दीप्तम जो नेवी है उसका शन्नो वरुना जो हमारी NCRT है उसका अस्तोमा सद्गम है जो LIC है उसका है योगक शेमों वहाम्यहम जो लिबर मिनिस्ट्री है उसका इश्रम ये उजयते जो पोस्टे इन टेली ग्राफ है उसका है हर निश्टेवा महे वाक्य तो बहुत सुन्दर है लेकिन आज के जब पार्लेमेंट के लोगों को कहते हैं तो कहते हैं पता नहीं उस समय के लोगों ने कुछ लिग दिया है ना जीवन से संबंदरा ना विवस्ता से संबंदरा तो जो हमने वोया है वही हम और पा रहे हैं इस कारण से इसके संबंद में आज सोचने की आवशकता है और इसलिए कुछ जो फंडामेंटल्स मैंने कहे है कि डाइवर्सिटी रहेगी लेकिन डाइवर्सिटी के बीच में जो संगर्ष है वो चाहा रिलिजन के फिल्ड में हो चाहा सोसाइटी के फिल्ड में हो आज प्रॉब्लम है भारत में भी ये प्रॉब्लम है और विश्व में भी है एथनिक ग्रूप साथ नहीं रह सकते हैं रेस, लेंग्वेज, अलग-अलग आधार पर उन्होंने नेशन्स बनाए लेकिन अगर डिफरेंट लेंग्वेज, डिफरेंट एथनिक ग्रूप है वो साथ में रह नहीं पाते तूट जाते हैं सोवियत संग पंदरा टुकडों में बढ़ गया क्योंकि एथनिक ग्रूप साथ नहीं रह सके योगो-सलाविया सेवन पार्ट्स में बढ़ गया क्यों एथनिक ग्रूप साथ नहीं रह सकते हैं तो मुझे एक प्रसंग याद आता है कि मार्गरेट थेचर जब इंगलेंड की प्राइम मिनिस्टर थी तो यह गटना उस समय कि जब सोवियत रोज तूटने वाला था गौरबाचे परमुख हो गई थे और पेरस्तराइका और ग्लास नोस की प्रकरिया चल पड़ी थी तो थेचर वहाँ पर गई और जब लोट करके आई तो कुल्दिप नेयर अपने देश के बहुत बड़े सेकोलोरिस्ट है और आरेसेस के तो बहुत प्रेमी है वो क्योंकि हमार यह विरोध भक्ती भी एक भक्ती कहीं जाती है रावन की भक्ती राम के प्रती थी तो सही कंटीनियों सोचता था थोड़ा पाइंट अलग था लेकिन कुल्दिप नेयर का आर्टिकल के रहा हूँ यह किसी आरेसेस वाले का नहीं है जब वो हाई कमिशनर थे वहाँ उन्हेंने एक आर्टिकल लिखा कि जब थेचर लोट करके आईं तो एक दिनर पे हम लोग मिले तो मैंने पूछा आपकी रशायात्रा कैसी रही उन्हेंका बहुत अच्छी रही तो क्या लगा बोले गॉर्पचो बहुत उदास थे निराश थे अधास थे क्यों बोले यह एथिनिक गुरुप सानथ नहीं दे पा रहे हैं क्या है कि रूश फूट रहा है अग। आप मेरे हाद से जारा है चो नहीर ने ने थेछर को पूछ तो पूछा कि आप ने क्या कहा है थेछर में जो जवाब टी बड़ अश्शर जनके मार्गोर्एर थेचर में कहा कि मैने उन उनको कहा कि अरे इस समय आप अपने परम्मित्र भारत से सला क्यों नहीं लेते हैं? जो इतने हजारों साल से इतनी लेंग्वेज, इतनी कास्ट, इतने रिलिजन्स, इतने सेक्ट, डाइलेक्ट, इंस अपोने करके चल रहा है. उनकी समझ में आता है, लेकिन हम रस्ता नहीं खोशते हैं. जाए व्यक्ति हो, जाए भाषा हो, जाए कोई भी आइडेंटिटी हो, नमबर वन वो अपना एग्जिस्टेंस चाहता है. सेकंड, वो अपनी आइडेंटिटी बचाना चाहता है. यह नॉर्मल प्रोसेते, एक सिंगल सेल भी बड़ी का है, वो भी अपनी एडेंटिटी चाहता है. वो निचुरल है. तो इसका मतलब क्या है कि आप आसमें कॉन्फलिक्ट होना चाहिए? तो हमारे यह आप अरका, इसके लिए संस्क्रत में तीन शब्द हैं. एक्जिस्टेंस के लिए अस्तित्व. हर एक अपना अस्तित्व चाहता है. दूसरा है असमिता. हर एक अपनी आइडेंटिटी चाहता है. लेकिन एक तीसरा शब्द है, अहंकार, इगो. एक्जिस्टेंस और आइडेंटिटी में कोई प्राब्लम नहीं है. लेकिन जब इगो जुड़ जाता है, तो सुप्यारेटी और इंफ्यारेटी आजाती है. मेरी लेंग्वेज सुपर, मेरी कास्ट सुपर, मेरा रिलिजन सुपर, तुमारा इंफिरियर. तो हमारी यहां पर कहा गया, कि आइडेंटिटी और एक्जिस्टेंस रहे, लेकिन इगो ना इसके लिए क्या करना, तो एवरी आइडेंटिटी अपने से बड़ी आइडेंटिटी के सांस रगाव करे. इसलिए एक मॉडल खड़ा किया गया, कि एक व्यक्ति जो है, वो अपनी आइडेंटिटी अपना एक्जिस्टेंस रखे, लेकिन फैमेली को अपने से सुपर माने, फैमेली अपनी आइडेंटिटी रखे, लेकिन उसका जो कास्ट है, उसको सुपर माने, कास्ट अपनी को माने और हुमिनिटी सारे ब्रह्मान को माने एक मॉडल होने किवाल किया जो हर एक का एक्जिस्टेंस हर एक की आइडेंटिटी रखते हुए भी एक समाधान का मार्ग खोश सकता है मुझे लगता कि आज तमील और इंदी को लेकर लिंगायत गूजर पाटिदार दलित भिन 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 परकार की आइडेंटियों के जो विवाद है मुझे लगता इन सब के अंदर जो हम सब की बातों में आया कि भारत भारत की संस्कृति विश्व मानवता इसके साथ में एक लगाओ की एक प्रक्रिया जो भारत ने एक मार्ग दिखाया है वो इन चीजों का समाधान कर सकता है एक दूसरी बात है कि जो स्टेट है स्टेट अगर सम्यदन शील हुआ डेमोक्रेसी या मुनार की उसके पीछी के एटिटूट का महत्व है राज तरणीड में कल्णा ने एक प्रसंग लिखता है कि कश्मीर का राजा चंदरपीड था वो शीव भक्त था शीव मंदिर बनाना चाता था जो इस्थान था उस लेंड में एक सामान्य व्यक्ति की छोटी सी एक हट थी वो उसका पजेशन था उसके उपन मंत्री लोग है कि राजा मंदिर बनाने वाला यह जमीन दो उसने का ये मेरे एंसेस्टर्स की जमीन मैं नहीं दूँगा उसको लालस दिया है हम तुमको आठ गुना कीमत देंगे बोले बिचने के लिए नहीं है उसको थोड़ा भै दिखाया उसमें का मैं नियुगा भली मार दो मुझे प्रजा का क्या होगा उसकी जमीन है उसकी मालकियत है और अगर मंदिर का डिजाइन पूरा नहीं होता है तो हम मंदिर बनाने का विचार छोड़ देंगे जब ये बात उसको पता लगती तो वो कहता है कि मैं पूर्वजो की जमीने बेचूंगा तो नहीं लेकिन एक अच्छे काम के लिए राजा चाहता है तो राजा मेरे घर में आकर के अगर भिक्षा मांगता है मुंदिर के लिए तो मैं दान के रूप में जमीन दे दूँगा और घटना लिखता है कि राजा महाँ पर जाता है वो भिक्षा मांगता है वो जमीन देता है लेकिन आज हम देखते हैं कि जो सक्षम है वो गरीद की जमीन को कैसे कैप्चर करें गार्डन की जमीन को कैसे capture करें change up land कैसे हम कर दें अंतर क्या हारा है कहीं न कहीं ये जो संस्कृति का तत्व है ये उसमें से निकल गया है उसी तरह से भारत की संस्कृति एक और महत्व का जो विशा है वो अर्थ के प्रती दरश्टिकून जीवन के अंदर दो महत्व की चीज़े हैं अर्थ और काम पूरी वेस्टर्ण सिविलाइजेशन इसी दो पुरशार्थ पर है डिजायर फुल्फिल डिजायर उस फुल्फिल डिजायर को करने के लिए और टेक्नलोजी है प्रोडक्शन से उससे नीट्स की पूर्ति करना है उसके लिए निचरल रिसोर्सेज लेना है उसके लिए टेक्नलोजी डेवलप करना है और मैकिजिवन कंजप्शन और ये जब सुप्रीम हो जाते हैं तब मॉरल्स हमारी यहां पर कहा गया कि अगर धर्म निकल गया और केवल अर्थ और काम यही सुप्रीम रहे दुनिया का कोई कानून कोई सरकार कोई वेवस्था करप्शन को समाप्त नहीं कर सकती और इस कारण से इसके संदर्ब में और हमारी यहां पर कहा गया कि कामना की पूर्ति तापश्यक है डिजायर पूरी होना चाहिए लेकिन उसके लिए काह गया कि नेचर नीट्स पूरी कर सकती है ग्रीट नहीं फट्डामेटल हमारी साइकलोजी के अंदर हमारी लाइफ इस्टैल के अंदर हमारी चर्चाओं के अंदर जब तक हम इस व्यूपाइंट को नहीं चेंज करेंगे तब तक अर्थ अगर सुप्रीम है तो किसी भी मार्टियम से लूँगा आपको इसमरण होगा पुराने जमाने के अंदर जिसको थोड़ा बेकवर्ड केते हैं लेकिन यसे लोग होते थे कि सरकारी आफिस में आप अपना काम जल्दी कराने के लिए उनको और ब्राइब देते हैं रिशवत देते हैं तो वो मना करते थे नहीं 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 क्यों पले पाप का पेसा घर में नहीं लेना है क्योंकि बाल बच्चे हैं उनको कुछ नुकसान होगा आज जमाना बहुत बदल गया आज अब ब्राइब भी देना चाहते हैं तो वो पोजिशन खड़ी करेगा कि ब्राइब दो जब आप ब्राइब देंगे तब वो कहेगा क्या करें बाबू आखेर को बाल बच्चे हैं अब मैं कभी कभी सोचता हूँ कि वो जो पहले वाला ना करता था उसको रोकता कौन था पुलिस रोकती थी जुडिशिरी रोकती थी एक्जुपिटी रोकती थी कौन रोकता था रात के अंदेरे में भी और किसी को छेड़ना नी चाहिए रामा जोईस जी केते हैं कि हम जिस मार्ग के ऊपर चलें संस्कृती को हमने बिदा कर दिया तो जो आज हो रहा हो ठीक है तो बड़े विनोत से कहते थे कि हमारे यहां पर कहा गया कि भाई धर्म पर चलो तो का सत्य बोलना धर्म है हमारे सारे नेता कह रहे हैं कि धर्मन निर्पेक्षब बनते हैं तो जून बोलते हैं बही मानी करते हैं क्या गलत करते हैं ठीक है हमारे यहां पर कहा गया कि पराया धन मिट्टी के समाने एक पुराना प्रसंग रांका बाका का पत्ती पत्मी जा रहे थे वो जमाना ते जब यह कहते थे कि परायधन मिट्टी है तो पती को सोने का डेहर मिला आगे उसने का आदमी को पुरुष को थोड़ा अंकर देता है ज्यादा समझदार है पत्मी की बजाए ऐसा होता नहीं है लेकिन मुझे अनुबवनी है लेकिन वो तो उसने क्या सोचा कि पत्मी को सोने का आकरशन रहता है इस जल्दी जल्दी मिट्टी डालने लगा उसके उपर वो लेकिन उनके दुरभागय से वो पूरी मिट्टी डालने के पहले पत्मी पहुँच गई उसनो पीला-पीला आज का पत्मी होता तो घुमा देता कुछ तो इमानदारी से उसने कह दिया कि यह परायाद सोना था और तुमको कहीं इसको देख के तुमारा मन खराब नो इसलिए मिट्टी डाल रहा था उनके पत्मी क्या उतर देती है अजीब आदमी हूं मिट्टी के उपर मिट्टी ड रहे हैं कि सक्षम आदमी कैसे सोशन करना इसकी और चला है मुझे लगता है कि आज इनके समाधान प्यदर करना है तो हमको अपने संस्कृती के मूल में अर्थ अर्थ के प्रती हमारा व्यू अर्थ को उपारजन करने के प्रकार इन सब के संदर्ब के अंदर एजुकेट, म अब आजकल जो हमारी जुडिशरी है वो ब्रिटिश सिस्टम से आई है और एक शद बड़ा पपुलर है आजकल रूलाफला लेकिन रूलाफला आया कैसे तो इंगलेंड के अंदर पहले तो जातियां आती थी जाती थी पर्मानेंट कोई नहीं था एक हजार साल पहले नार्मन लोग आये और उन्होंने कबजा कर लिया जब कबजा किया तो ये नार्मन लोगों ने जब इंगलेंड पर कबजा किया तो इंगलेंड के जो मूल लिवासी थे उनकी जमीन थी उनके फॉरेस्ट थे उनकी सारी संपत्यां थी उसको अपने हाथ में capture करने के लिए 95% of resources अपने हाथ में करने के लिए उन्होंने ला बनाए दूसरे के अधिकार को अपने हाथ में करने के लिए ला बनाए और इसको इंगलेंड के इतियास के अंदर प्रारंब केते हैं rule of law का यह है rule of law और यह जो rule of law आगे चला इसके दो बेस बने evidence और argument राइट और wrong सही या गलत इससे संबंधनी है judgment आएगा evidence पर argument पर आप बढ़िया argument का वगिल खड़ा कर दीजिए और बढ़िया evidence देदेजिए false evidence भी खड़े कर दीजिए आप बढ़ियो जाएगे तो कभी-कभी परश्च में आता है कि ethics का कोई संबंध है कि नहीं है हमारी यहां पर इसी को कह गया कि धर्म के बिना अर्थ धर्म के बिना न्याय अगर इसके उपर चलेंगे तो यही चलेगा कभी-कभी मुझे आश्चर लगता है कि हर court के अंदर जो गवाही देने के लिए आता है वो जिस धर्म का हो इंदु होगा तो गीता पर अथ रखवाइए मुजल्मान होगा तो कुरान पर रखवाइए इस पर आप लेकिन चल रहा लेकिन चल रहा है अब यहाँ अगर प्रोसेस रही तो हम किसको दोका दे रहे हैं और इस नाते से इलाबार आई कोट ने एक जज़्जमेंट दिया कि बिना विवा के साथ में रहना की नहीं तो जज़्जमेंट में क्या दिया लीगली यह गलत नहीं है लेकिन एक भगवान के दिया से कुछ थोड़ी बहुत संस्कृती का प्रवाव है तो एक लाइन उसमें लिख दी लेकिन मॉरली ठीक नहीं है क्या मॉरल का कोई संबंध है कि नहीं है देश में विचित्र पहस चलती इंटिलेक्ट चल जगत में है एक पड़ा विश्व चला आजकल है गे मेरीज जैसे यही विश्व की सबसे बड़ी समस्या है मुझे एक नहीं कहा कि आपका क्या कहना गे मेरीज में मैंने तो मेरीज ही नहीं की लेकिन आप जो कहे रहे हैं संदर विचार है सारा विश्व इसको अपना ले तो कुछ गर्षों के बाद विश्व में कोई प्राबलम ही नहीं रहेंगी क्योंकि कोई रहे गई नहीं सवाल यह है कि ठीक है मनुष्य तरह तरह की प्रवर्दी के होते हैं लेकिन हम बेस किसको बनाने वाले हैं आज डेवलपमेंट की बात बहुत चलती है लेकिन हमार यहां पर कहा गया कि जब हम डेवलपमेंट केते हैं विकास तो विकास कैसे होता है हम एक पैर आगे रखते हैं वो जमीन पे रहता हैं दूसरा पेर उपर उठाते हैं. फिर उसको नीचे रखते हैं, फिर दूसरा पेर उपर उठाते हैं, इसी तरह से आगे बढ दे ये जमीन पर रखा हुआ पेर संस्कृती है, और ये उपर उठा हुआ पेर जसको आप modernity कहते हैं, वह है. है विदावुट फाउंडेशन आप संस्कृति कोई कहे आज जो चल रहा है कि नहीं हम तो पेर रखेंगे ही नहीं यहां पर एक पेर उपर बिना उसको नीचे किया दूसरा भी उपर कर सकता कोई प्राबलम कुछ नहीं है लेकिन हुगा क्या डिस्ट्वाइ हो जागी इस सदिष्ठान के उपर आज विचार करने के आवशकता है हमार यहां पर सिटी डवलप्मेंट होता है स्वामी विवेकानन से पेट्रिक गेडेस का संपर काया था दुर्भागे से चंडीगर के कारण हम कार्ल बुरजीयस को बहुत जानते हैं लेकिन पेट्रिक गेडेस को भ इसको समझ कर तेल अभी उसने बनाया तेल इसको सुंदर उसने बनाया पेट्रिक गेडेस में फिप्टीन सिटी के उपर भारत में काम किया अपने बुक के अंदर वो केता है कि कल्चर और नेचर हमारी नगर रचनाओ के अंदर इसके साथ जीना सीखना पड़ेगा पहले ह अधर नेचर हमारी रचनाओ के अंदर मनुष्य भी रहता था पशूपी भी जगा रहती थी पक्षी भी रहते थे पानी भी रहता था पेड़ भी रहते थे त्रीव रहते थे आज हम एक ऐसी सिविलाइजेशन डेवलप कर रहे हैं कि मेट्रो सिटीज के अंदर केवल मनु जब लाइफ के साइकल को हम तोड़ देंगे तो प्रॉबलम्स का सौल नहीं होगा और इसनाते से मुझे लगता है एक और महत्रुकी जो बात है कि आज संपून अभिश्व के अंदर जो हम कहते हैं कि आतंकवाद और भिन्न भिन्न रूपों के अंदर जो क्लेशेज हो रह और इसनाते से एक पांसात मिट बहुर संक्षे पे मेरी बात पूरी करता हूं कि थोड़ा पीछे मुड़कर हम यह जो भारत में कहा गया कि एक ही तत्व पूरे समाज जीवन में है तो हमारी यह माना गया कि यह जो दर्शन है यह जो संस्कृतिक जीवन मुल्य है यह इच इसने अवरी नाट ओनली एग्युकेटिव लेजिसलेचर और जुडिशरी बट अवर फेमिली हमारा बिजनेस हमारा मार्केट हमारा गाव हमारा शहर आल वेक्षण फ लाइफ यह तत्व प्रवामान है और यह हमारे देटू टू टेल यह एक फिलोसफी नही था हमारे हम थोड़ा भूल गहें थोड़ा मुड़ करके आप दिखेंगे हिंदुस्तान के अंदर प्रांत भाषा संपरदाई के परे एक कोने से दूसरे कोने तक हर घर में एक परंपरा थी पहली रोटी कुत्ते के लिए गाई के लिए आखरी रोटी कुत्ते के लिए हर घर में एक पक्षी के पानी पीने के लिए पात्र टांगते थे, कोई पंची, रिलेशन वित, वो जो बर्ड स्रश्टी ही उसके लिए, आज हम प्रोग्रेसिव होगे, इसलिए आदमे को भी पंदर उर्पे की बोतल लेना पड़ती है, घर के बाहर पशु के लिए होज बनाते थे, मचल में और वो कहता है कि भई सुवे से एक भी ग्रहक नहीं मिला है, पुरे भारत में परंपरा थी, चौदा अपना भाग छोड़कर उसको मुका देंगे एक, यह परस पर सहयोग का व्यवार था, जब बजार में हम कुछ खरीदने जाते थे, चाहिए वो दूद देगा, तो दूद देने के बाद थोड़ा उपर से डालता था, कि ग्रहक को कम न मिला हो, आज तो हम पेट्रोल पॉम पर ऐसी मशीन बनाते हैं कि कैसे कम दे, यह जो सिंपल सिंपल बात है, इतने ही नहीं तो हमारे स्पोर्ट के अंदर भी हमारा तत्वग्यान था, एक वेस्ट में ख हमारे स्पोर्ट के आए, हो गया, ठीक इसी परकार का खेल हमारे यह केरल में चलता था, परंपत्सोपानम, हंड्रेट उसमें यह थे, उसमें भी सीड़ी बनी यह साप बनाएं, लेकिन साप के मूपे भी कुछ लिखाएं और सीड़ी के नीचे भी कुछ लिखाएं, अन्न पीचे क्यों आए, क्योंकि यह गलती की मैंने, उपर क्यों गए, यह मैंने अच्छा काम किया, इन स्पोर्ट के अंदर भी एक वेल्यूज आफ लाइफ दिखाया, और मज़ेदार बात एक ऐसी है, कि सबसे बड़ा जो साप है उस खेल में, उसका मूँ है 98 पे, और उसकी जो टेल है, पूच वो दो पे है, उसके आगे लिखा हुए है डिजायर, अनकंटोल डिजायर यह सबसे बड़ा साप है, मैं समझता हूँ कि यह जो भारत है, यह जो तत्वा है, यह किसी भी मॉडल में हो सकता है, और इसलिए भारत के अंदर चाहे ट्राइबल में रहने व इस एकत्व को आज समझने की आवशक्ता है, और आज ऐसा समय आगया है कि जब वेस्ट भी अपने उस पुराने वर्ल्ड व्यू से बाहर आने के लिए कुछ प्रैप न कर रहा है, क्वांटम और रिलेटिविटी आने के बाद और एक नई चीज जो आई है, इस एकत्व की बात, यह विश्व मानने लगा है, स्वामी वेगानन ने 1897 के अंदर कहा था, कि वन एटम इन दिस इनिवर्स के नाट मूव विदाओ ड्रेगिंग दा होल वर्ल्ड अलांग विद इट, एवरी आस्पिरेशन मस्ट गो और इंक्रिजिं तिल इज इंगल्फ दा होल हुमिर और डेविट भूम हो, या फ्रीडमेन हो, उन्होंने अनप्रोकन होलने साफ यूनिवर्स इसकी जो बात कही, और उसमें से फिर जो विशे निकला, कि अगर ऐसा है, तो यह यूनिवर्स यह इंटर कनेक्टेड है, इंटर डिपेंडेंट है, इन्विंसिबल है, और लगी है, और इसलिए जब 1962 के अंदर, थामस कुन्य ने अपनी प्रसित्व पुस्तक, बेस्ट्रक्शर आप साइंटिफिक रिवोलुशन लिखी, और उसमें उसने प्रडाइम शिफ्ट की बात कही, कि क्लासीकल, साइंटिफिक न्युटोनियन मॉडल, और सेमेटिक मजब द्रश्टी से, जब हम शिफ्ट हो रहें, एक अलग ही दिशा के अंदर, वह दिशा, और मैं समस्ताओं की, भारत की सुन्सक्रती में हमारे रिश्यों ने जो कहा है, और इसलिए कापरा ने जब तावा फ्रिजिक्स लिखी, तब उसने इंडियन, इस्टर्न, मिस्टिसिज और क्वांटम इसके समनवे को करते हुए, कहा कि एक नए वर्ल्ड आगर को करना है, तो मेरे पूरु वक्ता में किसी ने टर्निंग पाइंट का उलेग किया था, तावा फ्रिजिक्स के बाद कापरा की दूसरी पुस्तक टर्निंग पाइंट आई, और उसमें कहा कि इस वन इसके उपर, इस wholeness के उपर, आधारित value system के द्वारा, हम अपनी family, अपनी society, our nation, our whole world, और total और जो being से हैं, उसके संदर्म में हम विचार करेंगे, तो उसमें से आने वाले समय के अंदर और एक रास्ता निकलेगा, मैं समझता हूं कि ये रास्ता भारत दिखा सकता है, और इसलिए एक अंतिम बाग के कहते हुए मैं अपनी बात पूरी करूंगा, स्विट्जियलेंड का जो international management है, उसके head Gene Pierce Lehman ने, एक बार अरप, China, Soviet Russia, Europe, सभी की civilization, economies का एक analysis करने के बाद, एक future के लिए prediction उसने भारत से एक अपेक्षा की, तो उसका अंतिम paragraph था, जिसमें Lehman केता ह है, कि दा global environment is desperate for ideas, philosophy and religion, India is the most prolific birthplace of all three, due to his great synergy of democracy and diversity, आगे हो केता है, कि दा Indian religious and philosophical traditions can provide, और तीन बाते केता है, can provide the sense of moral order, spirituality and an ethical compass, what right and what wrong, an ethical compass, which the world desperately needs, आगे हो केता है, 21st century, better become the century, inspired by the Indian politism, और अगे हम यह नहीं करेंगे, तो क्या होगा हो आगे केता है, or else we are headed for disaster, मैं समझता हूँ, कि ना के बाल भारत के अस्तित्व के लिए, लेकिन विश्व एक परिवार बने, एक बाजार न बने, एक परिवार कुटुमबगम की जो बात है, उसको साकार करने के लिए, हम इस भारत के viewpoint को, भारत के philosophy को, भारत की psychology को, भारत के value system को, हमारे जीवन के सभी क्षेत्रों के अंदर अभीवक्त करने के माधिम बने, और मुझे लगता है कि इस हाल में उपस्तित, सभी समाज जीवन के स्रेष्ट चिंतक और सक्री लोग, हम सब के प्रयास से आने वाले समय में, ऐसा भारत महान बनाने की प्रेरिना, भगवार नम को दे, आप सब ने इतने धहरी के साथ मुझे सुना, या जहला, जो भी कहें और मैंने फोड़ा दस मिनिट जादा समय लिया, उसलिए आपके माफी मांगते हुए, मैं अपनी बात पूरी करता हूँ